चोपडा एजुकिसन यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपडा आपका हर्दिक स्वागद करता हूँ मेरे पैरे बच्चो उत्तर परदेश और 36 गड़ इस्टेट की काउंसलिंग के लिए काफी छात्रों की निगाई रहती है इन स्टेट्स पर उत्तर परदेश स्टेट में लो कटोप और कंडिडेट को भी हाँ के प्राइवेट मेडिकल कोलेज में सीट मिल जाती है फीज स्टेक्शर इनका आ चुका है और 36 गड़ इस्टेट की कटोप तो थोड़ी ज्यादा रहती है लेकिन सबसे कम फीज की इस साल की कोलेज होने के कारण सबसे ज्यादा तो इन दोनु स्टेट का काफी दिनों से काफी स्टुडेंट्स को इंतजार था और वो इंतजार अभी खतम हो चुका है इनका सेडूल आ चुका है रेजिस्टेशन का तो मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगा कि क्या क्या इनकी डेट से और इसके बाद में उत्तरप्रदेश स्टेट के जो ओनलाइन एप्लिकेशन स्टार्ट होने हैं वो ओनलाइन एप्लिकेशन 20 जनवरी 22 दोपेर 11 बजे से शुरू हो जाएंगे और इसके बाद इनकी जो लास्ट डेट रहेगी वो 24 जनवरी 22 तक रहेगे इसके बाद में इसमें डोकुमेंट्स वेरिफिकेशन होता है और सेक्यूरिटी मनी डिपोजिट होती है ये एक नोडल सेंटर पर होता है जो आपको रेजिस्टेशन के टाइम में चूज करना है कि कौन से नोडल सेंटर पर आपने डीडी डिपोजिट करनी है और इसके जाएगी 25 जनवरी इसके बाद में 24 फिलिंग के लिए 24 फिल वही कर पाएंगे जिन्हों ने डोकुमेट्स वेरिफिकेशन करवाया है सेकुरिटी मनी की डीडी डिपोजिट की है 27 से लेके 31 जनवरी 22 तक होगा रजल्ट एक या दो फरवरी 2022 को आ जाएगा और अलोट्मेंट लेटर डाउनलोड करने और एड्मिसल लेने की जो डेट रहेगी वो सेकंड फरवरी से लेके 5 फरवरी 22 तक रहेगे यूपी स्टेट की काउंसलिंग के अपने अलग नियम है इसमें फर्स्ट राउंड एक्जिक्ट राउंड नहीं होता है और इसमें अगर आपको सीट लोट होती है तो इसमें एड्मिसन लेना होता है नहीं लेते हैं तो सेकुरिटी मनी आपकी डिपोजिट की है आपने व वापस किया जाता है तो यह इसके अलग-अलग कंडिशन है और यह कंडिशन इसके साथ में लिखी गई हैं लिखी वई हैं इसमें यह सारी कंडिशने लिखी वई हैं तो यूपी स्टेट की काउंसलिंग करवाने से पहले आप इन सारे रूल एंड रेगुलेशन को एक बार थ्रोली चेक कर लें कहीं आपका सेक्यूरिटी मनी का नुकसान ना हो जाए क्योंकि यूपी के काउंसलिंग के रूल एंड रेगुलेशन थोड़े अलग हैं अब बात करते हैं आपने अप्लाई कैसे करना है तो इसकी अप्लाई के लिए जो साइट है वो यूपी नीट ड की साइट है वो इसमें रेजिस्टेशन का लिंक जल्द आ जाएगा और इसकी डीजीम में यूपी डॉंट इन की साइट अभी काम नहीं कर रही है जैसी ये काम करेगी तो इसमें भी आप इंस्ट्रेक्शन वगरा देख सकते हैं लेकिन आपने ओनलाईन जो फोरॉम फिल क करना है तो ये कंडीशन हो गई यूपी स्टेट की अब बात करते हैं 36 गड़ इस्टेट की तो 36 गड़ इस्टेट के भी रेजिस्टेशन 20 जनवरी 22 से स्टार्ट हो रहे हैं और ये जो रेजिस्टेशन की लास्ट डेट है वो 28 जनवरी 22 है तो इसमें ये भी एक ओपन स्टेट कंडिडेट एडमिसन ले सकते हैं यहां के प्राइवेट कोलेज में और इनकी फीज मैं बताई चुका हूँ सबसे कम फीज है इसका वीडियो मैं पहले भी बना चुका हूँ इस स्टेट का तो रेजिस्टेशन आप करेंगे तो यूर ओबीसी के लिए 1000 रूपीज है SCST के लिए 5000 रूपीज है और NRI कंडिडेट के लिए 1000 रूपीज है इसमें रेजिस्टेशन के लिए तो यह ओनलाइन डेट स्टार्ट है रेजिस्टेशन की 20 जनुरी आज से यह स्टार्ट हो रहे हैं आपको यह रेजिस्टेशन कौन सी वेबसाइट पर करना है तो cgdme.co .in की वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो यहां पर आपको लिए लिंक मिल जाएगा और यहां से आप यह इसके रूल एंड रिगलेशन डाउनलोड भी कर सकते हैं और यहां से आप एप्लिकेशन फोर्म फिल भी कर सकते हैं तो यह दोनु स्टेट के बारे में जानकारी स्टुडेंट्स को काफी दिनों से इनका इंतजार था तो आप भी अगर इन दोनु स्टेट में दोनु ही ओपन स्टेट हैं इन में आप अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं मिलेंगे नई अपडेट के साथ नई जानकारी में तब तक के लिए जैखिन